तो हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? मेरा नाम है वैभव एंड मैं आज दे रहा हूँ आपको बीकानेर की इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट। फ़िलहाल अभी हमारी ट्रेन एंटर हुई है यहाँ मेरता रोड वाली साइड से और यहाँ आप देख सकते हो यहाँ तक जो है ऊपर वायरिंग कर दी गई है, क्योंकि ये नीचे वाली रजिस्टर आर्म जो है ये दिख रही है। इसके अलावा अगर मैं आपको दूसरी वाली साइड का नज़ारा दिखाऊँ, क्योंकि अभी इस साइड आ जाएगी बीकानेर की कोच वॉशिंग लाइन और यहाँ पे इलेक्ट्रिफिकेशन करना पॉसिबल नहीं था। अब ये है दूसरी वाली साइड, ये बगल में जो लाइन आ रही है ये आ रही है रतनगढ़ से और वहाँ आगे आप देख सकते हो इसी लाइन से जो है मतलब इसी तरफ पोल्स लगा के हमारी वाली लाइन को भी इलेक्ट्रीफाइड किया जाएगा। अभी फ़िलहाल उस वाली लाइन पे यानी बगल वाली रतनगढ़ लाइन पे तो वायरिंग हो रखी है, लेकिन हमारी लाइन पे वायरिंग अभी यहाँ आके ख़त्म हो चुकी है। तो मान सकते हैं कि उधर मेर उदरामसर से होते हुए जो वायरिंग है वो इधर वॉशिंग लाइन तक आके ख़त्म हो जाती है और जो रतनगढ़ वाली लाइन है उसकी भी वायरिंग आप यहाँ देख सकते हो धीरे धीरे ख़त्म हो रही है जैसे जैसे ट्रेन अप्रोच कर रही है बीकानेर को। एंड ये जो अपडेट है ये है सात तारीख की, जिस दिन होली थी। छः तारीख को मैं गया था जोधपुर और सात को मैं आ गया था यहाँ बीकानेर में। होली नहीं खेला क्योंकि आपने इतना रिक्वेस्ट किया था अपडेट बनाने के लिए और आवाज़ आपको मेरी थोड़ी डल लग रही होगी क्योंकि स्वास्थ्य थोड़ा अभी थोड़ा ख़राब चल रहा है। और बगल में शेड के नीचे एक ओ एच इंस्पेक्शन कार और ये वायरिंग करने वाली ट्रेन भी खड़ी हुई है। और ऊपर अगर आप देखोगे ध्यान से तो ये जो रतनगढ़ वाली वायरिंग है अब ये यहाँ आके ख़त्म हो चुकी है। बाकी जो पोल्स लगने का काम और ऊपर ये जो एस टी बी टी होती है इसको लगने का काम तो लगभग लगभग पूरा यार्ड में हो चुका है। तो यहाँ जो लास्ट स्टेज है इलेक्ट्रिफिकेशन की वो लास्ट स्टेज आ चुकी है सब जगह। ऊपर ये bracket tubes and stay tubes लगा दी गई है, बस अब बचा है तो बीकानेर में केवल वायरिंग का काम बचा है। उसके अलावा उधर की साइड जो लाइनें जा रही है एक्स्ट्रा जहाँ पे इंजन वगैरह खड़े होते हैं, उन लाइनों के ऊपर केवल अभी पोल्स लगाए हैं, उनकी बात मैं आपको बाद में बताऊंगा वीडियो के लास्ट में। तो जैसा कि मैंने अभी बोला कि लगभग लगभग सब पोल्स पे एस टी बी टी लग चुकी है, तो लगभग का मतलब यही है कि कुछ पोल्स पे नहीं लगी है। हमारे ऊपर अभी ये पोल्स है, इस पर कोई भी एक्सटेंशन और एस टी बी टी नहीं लगी है। बाकी आगे के ये जितने भी आप पोल्स देख रहे हो इन सब पे एस टी बी टी लगा दी गई है दोनों ही तरफ की साइड की, यानी जिससे प्लेटफॉर्म नंबर एक और प्लेटफॉर्म नंबर दो दोनों ही लाइन को इलेक्ट्रीफाई कर दिया जाएगा। फिलहाल अराइवल लेने दो, फिर आपको बाकी पूरे प्लेटफॉर्म्स का भी हाल दिखाता हूँ। लेकिन इधर प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो पे एस टी बी टी लग चुकी है।
तो कुछ सेकंड के लिए अगर कल मैं जोधपुर की बात बताऊं तो जोधपुर में मैंने यहाँ विवेक एक्सप्रेस का पहला ट्रैक्शन चेंज का वीडियो बनाया है, जहाँ पे जोधपुर में ये पहली बार इलेक्ट्रिक इंजन से चलाई गई और यहाँ पे इसका डीजल हटा के इलेक्ट्रिक इंजन लगाया गया है। इसके डिपार्चर की वीडियो बनाई, सूर्यनगरी एक्सप्रेस के इलेक्ट्रिक रन की वीडियो बनाई। उसके अलावा मैंने ये एक आपके लिए जर्नी बनाई थी मारवाड़ से लेकर जोधपुर की, जिसमें मैंने जोधपुर की पहली लोकल पैसेंजर ट्रेन साबरमती जोधपुर एक्सप्रेस जो कि end to end electric engine पे चल रही है तो उसका पूरा व्लॉग बनाया है मैंने 25 मिनट का मारवाड़ से लेकर जोधपुर तक। तो इसको देखना मत भूलना आप। इन सारी वीडियो की लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी और मेरे चैनल पे जाके भी आप विजिट कर सकते हो। और अब मैं आपको सीधा लेके चलता हूँ डायरेक्ट बीकानेर में।
And good morning from Bikaner junction. तो अभी हो रही है होली की बहुत ही प्यारी सुबह और सबको मेरी तरफ से हैप्पी होली। एंड उम्मीद करता हूँ सब लोग घर पे अच्छे अच्छे रंगों से होली खेल रहे होंगे। फ़िलहाल इस साल की होली मैं नहीं मना रहा हूँ क्योंकि मैं आ चुका हूँ बीकानेर। सामने खड़ी है मेरी ट्रेन जो कि है यशवंतपुर बीकानेर एक्सप्रेस। तो उस वजह से अब मेरी होली जो है कुल मिला के बीकानेर में ही रहेगी अब जैसी भी है। और बात करें इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट की, तो अभी तो वैसे है ना, मेरे चैनल पे कई लोगों के कमेंट आए थे मेरे यहाँ आने से पहले कि अभी बीकानेर आके कोई फ़ायदा नहीं क्योंकि यहाँ पे वर्कर वगैरह नहीं है, काम ही नहीं चल रहा। तो मेरे को लगा यार ऐसा थोड़ी होगा, लेकिन मतलब पिछले महीने या एक महीने से भी पहले की बात हो गई शायद, जैसा मैं देख के गया था ना हालत उससे ज़्यादा कुछ अच्छी नहीं है इलेक्ट्रिफिकेशन की। प्लेटफॉर्म नंबर एक का हाल अभी मैंने दिखाया आपको आते वक्त, एक नंबर की तरफ जो है एस टी लगा दी गई है, कुछ इक्की दुक्की है जो नहीं लगाई गई है, दो नंबर पे भी लगा दी गई है। बात करें इधर तीन और चार नंबर की, तो ये जो ये वाला एक जो पोल है सामने आप देख रहे हो, ये वाला और एक ये वाला, इस पर कुछ भी अभी जॉइंट वेंट मतलब अटैचमेंट नहीं लगाया गया है एस टी से रिलेटेड। बाकी आगे एस टी लगाई जा रही है तीन और चार नंबर वाली लाइन पे। तो प्लेटफॉर्म नंबर एक और दो पे जो वायरिंग होनी है ना, उसके लिए जितनी भी एस टी यहाँ लगेंगी उसके लिए सारे यहाँ पे एस टी लगा दी गई है एक और दो नंबर पे, सिर्फ एक वाले पोल को छोड़ के जो मैंने आपको अभी आते वक्त अराइवल में दिखाया था।
तो एक बार तीन और चार नंबर को भी ऊपर से देख लेते हैं। ये जो मैंने आपको दो पोल्स बताए, इनको जो है बाद में लास्ट में लगाया होगा, तो उस वजह से इन दोनों पे कुछ भी नहीं लगाया है एस वगैरह। बाकी और जितने भी पोल्स लगे हुए हैं तीन और चार नंबर के ऊपर, इन सब पे एस लगा दी गई है।
वैसे अभी मैं जब उधर की साइड जाऊंगा तो आपको दिखा के निकलूंगा, यहाँ ऊपर से तो ढंग से दिख नहीं रहा होगा। बात करें प्लेटफॉर्म नंबर पाँच और छः की, तो पाँच और छः पे भी वायरिंग करने के लिए जो एस टी चाहिए ना, वो इन दोनों ही पटरियों के ऊपर लगा दी गई है। और इस तरफ भी बस इन दोनों खंभों को छोड़ के आगे पूरे खंभे पे लग चुकी है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ आगे चल के। और वो देखो सामने वो जो क्रेन है, उस क्रेन के पीछे जो है वो पोल्स वगैरह रखे हुए हैं, जैसे पोल्स लगाए जाते हैं। और वैसे तो एक नॉर्मल शंटिंग चल रही है।
तो वैसे तो कल जोधपुर का हो गया था मेरा काम और आज सुबह चार बजे वाली ट्रेन से मैं निकल जाता घर और होली खेल लेता, लेकिन आप लोगों की इतनी रिक्वेस्ट आई थी कि बीकानेर और लालगढ़ की एक अपडेट और दे दो लास्ट, जबकि पुरानी अपडेट में कहा था वो मेरी लास्ट अपडेट होगी। वो इसलिए ही कहा था क्योंकि यहाँ पे आने जाने के लिए एक तो ट्रेनें ही नहीं है। अब मेरे पास केवल ऑप्शन है सूरतगढ़ पैसेंजर, जो रात के नौ बजे जाके तो मेरे को केवल जयपुर पहुँचाएगा। तो बीकानेर में आने का कुछ यही सीन है, रतनगढ़ चल जाओ चाहे बीकानेर, कहीं भी ट्रेनें ही नहीं है। और दोपहर में मेड़ता रोड भी जाऊँ, अगर वहाँ से कोई ट्रेन देखूँ दूसरी तो उसके लिए भी केवल सूरतगढ़ पैसेंजर ही है। तो ये देख लो, इन दोनों पोल्स पे कुछ भी नहीं लगाया और यहाँ सब पोल्स पे जो है एस टी वगैरह लगी हुई है। तो चलो भाई, इसी बहाने अब चैनल को सब्सक्राइब भी कर देना, आपके लिए मैं अपडेट लेके आ चुका हूँ एक और बार बीकानेर से। और बात करें अगर इधर की साइड की तो <clears throat> इधर भी जो है आ, सारा काम हो चुका है। प्लेटफॉर्म नंबर एक से लेकर दो तीन चार पाँच छः सब जगह जो है एस टी वगैरह लगा दी गई है। तो अब केवल वायरिंग वायरिंग का काम बचा है बीकानेर पे, तो केवल उन दोनों पोल्स को छोड़ के, और वो दोनों पोल्स बाद में हो सकता है कोई कारण रहा होगा इसलिए ही उन दोनों को जो है ऊपर का जो बूम है उनको बाद में लगाया होगा। तो ये थी अभी तक की इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट। तो मतलब ये है कि वायरिंग के लिए लगभग तैयार है ये बीकानेर जंक्शन।
और अभी तो वैसे होली का टाइम है, फेस्टिवल का टाइम है, सारे वर्कर्स जो है अपने अपने घर गए होंगे, तो वायरिंग में वैसे ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। पूरा बीकानेर वायरिंग के लिए तैयार है। वायरिंग अगर एक नॉर्मल मतलब एवरेज स्पीड से भी की जाए तो ज़्यादा से ज़्यादा छः या सात दिन में पूरी हो जाती है, और हो सकता है इतने दिन में मैं ज़्यादा ही बोल रहा हूँ, लेकिन हाँ वायरिंग को खींचने में एस के ऊपर और सेट करने में ज़्यादा टाइम नहीं लगता है। तो I hope अगर यहाँ पे काम एवरेज स्पीड से भी चले तब भी इसका वायरिंग का जो काम है वो दस पंद्रह दिन में लास्ट ख़त्म हो जाए, अगर वर्कर्स यहाँ पर आ जाए। और ये है वो लाइन है जिसके बारे में मैंने आपको शुरू में बताया था, दो छोटी छोटी पार्किंग लाइन्स है जिनमें एक्स्ट्रा कोचेज और एक्स्ट्रा कुछ इंजन्स को लाके खड़ा किया जा सकता है। केवल सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर एस लगा दी गई है, मतलब सारे प्लेटफॉर्म्स वायरिंग के लिए तैयार है, लेकिन ये जो ये दोनों छोटी छोटी लाइनें हैं इन पे अभी एस वगैरह कुछ नहीं लगाई गई है। बाकी एक बार आप यहाँ से डिपार्चर भी देख लीजिए, लोग बाग भी आपको बगल में होली खेलते हुए दिख जाएंगे। बात करें वॉशिंग लाइंस की तो एक लाइन तो हमारे बगल में निकल के आ रही है और एक लाइन जो उधर से थोड़ा उधर आगे की साइड जा रही है जहाँ पे पिट लाइंस वगैरह, वॉशिंग लाइन पता नहीं क्या क्या बना हुआ है। इन सभी जगहों पे भी जो है पोल्स वगैरह लग चुके हैं सामने, आप देख सकते हो। लेकिन वही है कि कुछ कुछ पोल्स पे एस नहीं लगाई गई है। तो मेरी तरफ से वीडियो में इतना ही था। चैनल पे नए हो चैनल को सब्सक्राइब कर ही देना, और सब्सक्राइब कर ही देना। अब तो 6000 सब्सक्राइबर तक जल्दी पहुंचना है। और उसके अलावा मैं जाते वक्त नागौर मेड़ता रोड सेक्शन की भी अपडेट बनाने वाला हूं, कल चैनल पे वो भी आ जाएगी, तो कल के लिए वेट करना, वीडियो को लाइक कर देना और जल्दी मिलते हैं आपसे बाकी की सारी इलेक्ट्रिफिकेशन अपडेट्स के साथ।